Welcome back to the channel guys, nehathetraveller में आपका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। गाइस टाटा मोटर्स ने जो है ईवी को लॉन्च करा है, अपनी कॉन्सेप्ट ईवी को लॉन्च करा है, कर्व को लॉन्च करा है। आप लोगों ने भी यूट्यूब में उसके वीडियोस देखे होंगे, काफ़ी बढ़िया लग रही है गाड़ी, काफ़ी सुंदर लग रही है। उसको देखने के बाद मन में एक बार विचार तो आए हैं, मेरे भी मन के अंदर विचार आए हैं, शायद आपके मन के अंदर भी विचार आए होंगे, क्या कोई ईवी कार लेना बेनिफिशियल रहेगा आज के टाइम पे? इन फ्यूचर की बात मैं नहीं करता हूँ, क्योंकि फ्यूचर में क्या पता कुछ ऐसी गाड़ियाँ आ जाएं जो बहुत अच्छी रेंज ऑफर करें, बट टिल now अभी ईवी लेने का कोई बेनिफिट है या नहीं है और किन को ईवी लेना चाहिए, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए, बात करेंगे प्रेजेंट की, क्योंकि कर्व जो है, कर्व तो जो है दो के दो साल के बाद आएगी, दो या ढाई साल पता नहीं कितना लग जाए उसको लॉन्च होने में। अभी केवल कॉन्सेप्ट शो कर रखा है, जैसे कि एच बी एक्स का आया था पंच से पहले, तो वैसे ही अभी दो साल लग जाएंगे उसको लॉन्च होने में। तो अभी प्रेजेंट की बात करते हैं, प्रेजेंट पे हमारे पास क्या ऑप्शन है ईवी पे? प्रेजेंट में हमारे पास सबसे सस्ता ऑप्शन जो है वो है टिगोर का, और वो भी स्टार्ट होता है बारह लाख से। तो गाइस सबसे सस्ते ऑप्शन में टिगोर है, उसके बाद आती है Nexon। Nexon जो है उससे ऊपर है, वो करीब साढ़े चौदह लाख, चौदह लाख चौवन हज़ार रुपये से स्टार्ट होता है। और उससे ऊपर है एम जी की जेड एस ई वी, जो कि बाईस लाख की आती है, मतलब कि अच्छा खासा अमाउंट है। तो इतना पैसा इन्वेस्ट करने का कोई फ़ायदा है ईवी में, इसके बारे में बात करते हैं। तो गाइस जैसा कि मैंने देखा है अभी प्राइस पे, टिगोर का बेस मॉडल जो है ईवी का वो बारह लाख का है, और वैसे ही अगर petrol की बात करें तो वो पाँच लाख अस्सी हज़ार रुपये का है। और Nexon की बात करते हैं, Nexon का जो बेस मॉडल है वो है चौदह लाख चौवन हज़ार रुपये का, और उसका जो petrol का बेस मॉडल है वो seven lakh thirty nine thousand का है। तो गाइस यहाँ पर को हम देख रहे हैं कि ईवी के बेस मॉडल पे और जो ये petrol का बेस मॉडल है उस पर दुगने का अंतर है। Nexon petrol और ईवी ईवी जो है Nexon की, उस पर सात लाख रुपए का डिफरेंस है। तो अगर मैं Nexon मेरे पास petrol वाली है, क्या मैं इस पे सात लाख रुपए का petrol भराऊंगा अपनी ज़िंदगी में? ठीक है, सबसे बड़ा क्वेश्चन, कभी भी अगर आप ईवी लेना चाहें तो आप इस क्वेश्चन को ज़रूर अपने मन में सोचेंगे कि आप सात लाख रुपए का petrol भराएंगे या कितने साल लग जाएंगे सात लाख रुपए का petrol भराने में, आपकी रनिंग क्या सच में इतनी है? और दूसरी चीज़, ईवी के साथ एक ड्रॉबैक और है, क्या मैं सात लाख रुपए एक्स्ट्रा दूँ Nexon ev के बेस, बेस मॉडल का जो एक्स शोरूम प्राइस है उस पर, और उसके बाद जो है मैं टेंशन में रहूँ 200 किलोमीटर चलने के बाद, क्योंकि 300 किलोमीटर की रेंज है, 312 किलोमीटर चलती है मैक्सिमम, वो भी जो कंपनी क्लेम करती है Nexon ev। लेकिन जैसे ही आप पंजा ज़्यादा दबाएंगे, ईवी का ये सबसे बड़ी खराबी है कि वो जल्दी से उसकी रेंज कम हो जाएगी, वो दो सौ ढाई सौ में आ जाएगी, ढाई सौ किलोमीटर ही चलेगी फिर फुल चार्ज में। अगर दबा के चलाओगे तो 200 भी चल सकती है, कोई भरोसा नहीं है। परसों ही मैंने जो है यूट्यूब में, बहुत फेमस यूट्यूबर है, नाम नहीं लूँगा, उनका वीडियो देखा था जिसमें ओनरशिप रिव्यू दिखा रहे थे और ईवी ओनर को जो है वो 100 किलोमीटर की रेंज दिखा रहा था, लेकिन जैसे ही उसने गाड़ी चलाई और चलाने के कुछ देर बाद ही उसको जो है 50 किलोमीटर की रेंज दिखाने लग गई गाड़ी, और वो अपनी फैमिली के साथ बीच रास्ते में फंस गया था। और अगर आपने वो वीडियो देखा है तो कमेंट में ज़रूर बताना कौन से यूट्यूबर थे, और ऑप्शन दे देता हूँ, चलो मोटर ऑक्टेन वाले थे या मैन या मोटर थे या फिर डीडीएस थे। चलो तीन ऑप्शन में से बताना किसके चैनल पर आया था। अगर आप लोग सच में कोई कार लवर्स हैं तो आपने ज़रूर देखा होगा वीडियो। तो चलो आगे बढ़ते हैं। अब यार अगर फंसने का डर रहे, 7 लाख रुपए एक्स्ट्रा भी दो, और ज-, कहीं जगह में फंसने का डर भी रहे, क्योंकि अभी इतने चार्जिंग स्टेशन तो है नहीं, और चार्जिंग स्टेशन हो भी जाते हैं भाई, इंडिया वालों के पास तो petrol की लाइन में लगने का टाइम नहीं है कि वो 4 मिनट सब्र कर ले। अगर सामने से 2 गाड़ियाँ होती है ना लगी हुई, तो पीछे से हॉर्न बजाने लग जाते हैं, अब जल्दी भर जल्दी भर <laughs> अब पैसे क्यों नहीं दे रहा है, भर तो दिया, जल्दी जल्दी कार्ड स्वाइप करो, क्या कर रहे हो भाई, जल्दी क्यू आर कोड स्कैन करो और पैसे दो। 2 गाड़ी का मतलब 2 गाड़ियों में petrol भरने में 5-5 मिनट लगते हैं, ठीक है, 5 मिनट भी नहीं लगते, उससे भी कम लगता है मेरे हिसाब से, तो 3-3 मिनट मान लेते हैं, चलो 6 मिनट रुकने को तैयार नहीं है यहाँ आदमी, कहाँ आधे घंटे चार्जिंग के लिए रुकेंगे भैया। तो ये वाली दिक्कतें हैं, आप लॉन्ग ड्राइव नहीं कर सकते हो ईवी से, लॉन्ग ड्राइव के लिए भी दिक्कत है। हाँ, सपोज़ किसी का ऑफिस, जैसे कोई कोई मेट्रो सिटी में रहता है तो वहाँ के लिए ईवी सही है। किसी का ऑफिस आना जाना रोज़ है और उसका ऑफिस 50 किलोमीटर पे पड़ता है, तो 50 जाना 50 आना। बट मेट्रो सिटीज़ में मैक्सिमम लोग जो हैं वो अपार्टमेंट्स में रहते हैं, और अपार्टमेंट्स में क्या है कि पार्किंग तो होगी, लेकिन अब उसको चार्जिंग के लिए जो है सॉकेट भी चाहिए नीचे। तो आपके पास अपना कोई होम होना चाहिए पूरा, मतलब कि वो शेयरिंग वाला अपार्टमेंट टाइप का ना हो, तब तो ईवी रखने में कोई बेनिफिट है कि आपके पास अपना घर है, उसमें पार्किंग स्पेस है, आप चार्ज कर रहे हो उसको नॉर्मल चार्जर से। और फास्ट चार्जर जो है वो तो आपको पता ही है, फास्ट चार्जिंग तो आपको पैसे देके ही करनी पड़ेगी। तो ऐसा भी नहीं है कि 7 लाख एक्स्ट्रा रुपये एक्स्ट्रा देने के बाद जो है गाड़ी आपकी फ्री में चल रही है, ठीक है, उसके बाद भी जो है बिजली खाएगी वो, और उसमें इतनी ज़्यादा दिक्कतें आएंगी जितनी दिक्कतें मैंने आपको बता दी हैं, ठीक है। अब उल्टा देखते हैं petrol. Petrol 7 लाख रुपए सस्ती है, ठीक है, बेस मॉडल 7 लाख रुपए सस्ती है, कोई टेंशन नहीं, भगाओ दौड़ाओ, कहीं भी petrol मिल जाएगा, रात के 12 बजे भी मिल जाएगा petrol, 24 घंटे खुले रहते हैं petrol पंप कितनी जगहों पे, हर जगह पे मैक्सिमम पहाड़ों पे नहीं खुले रहते हैं, ठीक है, लेकिन और जगह पे आपको कोई दिक्कत नहीं है। हाईवे में मज़े से भगाओ गाड़ी को, कितनी भगानी है, डरो मत बिल्कुल भी, ठीक। और 7 लाख रुपए का petrol कब भरोगे, चलो इसको सोचते हैं। सपोज़ मैं मान लेता हूँ किसी आदमी के 10,000 रुपये की जो है महीने का petrol का खर्चा है, ठीक है। दस हज़ार रुपये के हिसाब से आप एक लाख बीस हज़ार रुपये एक साल के, ठीक है। छः साल में जो है आपके सात लाख रुपए वसूल होंगे, तब आप आओगे ईवी के बराबर बराबर। हाँ, अभी कोई फ़ायदा नहीं हुआ, लो नो लॉस नो बेनिफिट, कोई गेन नहीं है अभी तक, ठीक है। सात छः साल लग जाएंगे, छः सात साल मतलब बीच में छुट्टियाँ वुट्टियाँ भी होंगी, कभी कम भी चलाओगे, ज़रूरी नहीं है रोज़ ही चलाओगे, ठीक है। तो छः से सात साल लग जाएंगे जब आप नो लॉस पे आओगे, उसके बाद आपको थोड़ा बहुत बेनिफिट होगा, ठीक है। लेकिन उस बेनिफिट के लिए आपको कितने सरदर्द झेलना पड़ेगा, और तब तक उस ईवी की बैटरी जो है जा चुकी होगी अच्छे से <laughs> तब वो सात तीन सौ किलोमीटर की रेंज नहीं देगी शायद। और फ्यूचर तो तभी प्रिडिक्ट होगा जब कोई ईवी सात साल चल जाए। तीन सौ किलोमीटर अभी जो ईवी चल रही है वो सात साल बाद ढाई सौ दो सौ की रेंज भी दे सकती है, या फिर नई बैटरी भी डालनी पड़ सकती है। तो इस हिसाब से तो कोई भी बेनिफिट नहीं है। बेनिफिट उसी को है जो रोज़ चलता है, ठीक है। उसको बीस तीस किलोमीटर की उसको जर्नी करनी पड़ती है अपने ऑफिस आने जाने के लिए, और उसके पास अपना घर है, वहीं पर चार्ज कर रहा है, तब तो सही है। रात को भैया लगा दो, सुबह तक अपना टेंशन फ्री हो जाओ और चलते बनो, तब तो बहुत बढ़िया है ईवी। अदरवाइज़ आपके पास अपने घर में पार्किंग स्पेस नहीं है और आपको जो है लॉन्ग ड्राइव पे आप लोग जाते हैं, रोज़ आप नहीं चलते हैं, तब तो सही नहीं है, ठीक है। इन शॉर्ट मैं कहूँ, अगर ईवी लेना है तो फिर घर में दो गाड़ियाँ रखनी पड़ेंगी, लॉन्ग ड्राइव के लिए अलग और शॉर्ट ड्राइव के लिए अलग, क्योंकि भाई साहब प्राइस रेंज तो आपने देख ही ली। दूसरी चीज़ अगर मैं कर्व की बात करूँ, बीस लाख से ऊपर ही आएगी, तो उसको प्रेस करने का कोई फ़ायदा नहीं है भाई। बीस लाख से ऊपर जो है वो अपर मिडिल क्लास के लोग ही ले सकते हैं, और वो लोग जो हैं वो कभी टाटा प्रेफर करते नहीं हैं। वो लोग महिंद्रा, टोयोटा ऐसी गाड़ियाँ लेते हैं, फॉर्चुनर वॉर्चुनर टाइप की, पता ही है आपको। ज़्यादा से ज़्यादा आजकल कोई ले लेता है तो हैरियर ले लेता है एक आध लोग, अदरवाइज़ ऊँची लोग ऊँची पसंद, पता ही है आपको। तो देखते हैं क्या रहता है फ्यूचर ईवीज़ का, बट अभी तो बिल्कुल डाउट में है। और दूसरी एक और चीज़ बताता हूँ, आप उसको पहाड़ों पे लेके नहीं जा सकते हो। पहाड़ों पे वो जो टॉर्क कहते हैं वो नहीं मिलता है ईवी में, प्रॉब्लम आती है ईवीज़ को चलाने में पहाड़ों पे। प्लस अगर चढ़ भी जाए तो बहुत ज़्यादा एक्सेलरेशन के साथ जो है पावर देनी पड़ती है ईवी को, जिस वजह से बैटरी जो है आपकी, जो आपको रेंज मिलती है बैटरी से, वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो यहाँ पर भी बेनिफिट नहीं है, पहाड़ों पे लेके नहीं जा सकते, एक गाड़ी और रखो उसके बाद। तो यार जो फ्यूचर है वो अभी तो ईवी में नहीं चलेगा जहाँ तक मुझे लगता है। जैसा लोग कह रहे हैं कि हाँ फ्यूचर में भी ईवी जो है, ईवी सबसे बेस्ट रहेगी, तो उसके लिए बहुत दिक्कतें हैं। सबसे ज़्यादा दिक्कत है चार्जिंग की, नंबर वन। अगर चार्जिंग जल्दी हो जाए तब तो कोई दिक्कत नहीं है, पाँच मिनट में हो जाए, कोई ऐसी टेक्नोलॉजी आ जाए कि गाड़ी जो है पाँच मिनट में चार्ज हो जाए फुल, तब तो बेनिफिट है, अदरवाइज़ कोई बेनिफिट नहीं है।
बेनिफिट एक ही तरीके के लोगों को है, वो मैंने बता दिया। तो यार क्या करें, कर्व आई तो अच्छी है, पर सोचा भी था खुद के लिए, मन में भी सोचा कि मैं कर सकता हूँ, लेकिन इतनी सारी दिक्कतें मेरे लिए तो हैं, आपके लिए हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में।